आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी orange cake. और आज के इस केक को ना हम Fresh Orange के साथ बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है ये, एकदम orange का अच्छा सा फ्लेवर रहेगा इसमें और बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी और एकदम मॉइस्ट बनता है ये केक। और इस केक को हम बिना एग्स और बिना ओवन घर की कढ़ाई में बनाएंगे, बनाने में भी आसान है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा आप भी इस रेसिपी को। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये एक मीडियम से साइज़ का orange लिया है। तो सबसे पहले इस orange की जो ऊपर की स्किन है ना, इसे हम हल्के हल्के हाथों से कद्दूकस करके निकाल लेंगे, यानी कि Orange Zest निकाल लेंगे हम। तो इसके लिए कद्दूकस लेके इस तरह से बिल्कुल हल्के हाथों से बस इसके ऊपर की स्किन को निकाल लेना हमें। तो इस तरह से सारे orange को बस हल्का हल्का सा कद्दूकस करके इसकी ये Orange Zest निकाल लेंगे हम। और ध्यान रखिए कि इसके नीचे का ये जो वाइट वाला पोर्शन है इसे हमें नहीं कद्दूकस करना है, क्योंकि ये कड़वा है टेस्ट में और ये हमारे केक को कड़वा कर देगा। तो बस ये सारे orange की स्किन को मैंने निकाल लिया है। तो ये हमारे पास Orange Zest आ गई है। और मेजरमेंट्स में ये Orange Zest जो है ये है 1 टीस्पून। तो इस जेस्ट को रखेंगे एक साइड पर और इसके बाद अब ये जो orange है इसका हमें जूस निकाल लेना है। तो इसके लिए इसे इस तरह से पहले सेंटर से कट कर लेंगे और फिर मैं इसे स्क्वीज़ करके ही इसका जूस निकाल रही हूँ। आप चाहें तो जूसर भी यूज़ कर सकते हैं इसके लिए, अगर आपके पास वो अवेलेबल है तो। नहीं तो आप इस तरह से बड़ी आसानी से इसे स्क्वीज़ करिए और इसका सारा जूस निकल जाएगा। तो बस इस तरह से सारे orange को स्क्वीज़ करके इसका जूस निकाल लिया मैंने। और अब हम इसे एक बार छान लेंगे। और ये जो जूस है ना, ये Cup Measurements के अकॉर्डिंग एक चौथाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो आप देख रहे हैं कि ये जो आधे कप वाली मेजरमेंट लिए मैंने और इसमें ये बिल्कुल हाफ से थोड़ा सा ऊपर है, तो ये एक चौथाई कप से थोड़ा ज़्यादा है। तो बस जूस तैयार है। अब हम बनाएंगे अपना केक। तो इसके लिए सबसे पहले होममेड ओवन यानी कि कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे। तो इसके लिए ना कोई भी मोटे तले की कढ़ाई लेके इसमें सबसे पहले नमक डालेंगे और फिर इसमें एक स्टैंड रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे। और एक तरफ मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने आज यहाँ पर ये रेक्टेंगुलर मोल्ड यूज़ किया है। आप इसकी जगह स्क्वायर या फिर राउंड केक टिन भी ले सकते हैं, चाहे स्टील का ले लीजिए या फिर एल्यूमिनियम का कोई केक टिन यूज़ कर सकते हैं आप। तो सबसे पहले अपने मोल्ड को अच्छे से oil से ग्रीस कर लेंगे और फिर मैं इसमें बटर पेपर लगा रही हूँ। बटर पेपर की जगह आप अपने मोल्ड को oil से ग्रीस करने के बाद Maida से भी डस्ट कर सकते हैं। तो बस ये मोल्ड भी तैयार है। अब हम बनाएंगे अपना केक का बैटर। तो इसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ एक चौथाई कप oil. कोई भी न्यूट्रल फ्लेवर का रिफाइंड oil आप यूज़ कर सकते हैं। और साथ में डाल देंगे एक चौथाई कप दही। और इसी के साथ अब हम इसमें ये जूस डाल देंगे। तो एक बार मैं एक चौथाई कप से भी मेजर करके बताती हूँ आपको। तो आप देख रहे हैं कि ये कप पूरा ऊपर तक फिल हो गया और हल्का सा ज़्यादा ही था इसमें। तो एक चौथाई कप प्लस एक टीस्पून जूस था ये। और साथ ही में अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। तो इन सारी चीज़ों को अब हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन 30 से 40 सेकंड तक।
तो मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 कप Maida और साथ में ना मैं इसमें 2 बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ। ये optional है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, बट मिल्क पाउडर डालने से ना ये केक बहुत ही अच्छा बनता है। और साथ में इसमें डाल देंगे 1 छोटा चम्मच Baking Powder, 1 चौथाई छोटा चम्मच Baking Soda और 1 पिंच इसमें नमक डाल लेंगे। और इन सारे ड्राई Ingredients को हम एक बार छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और इसके बाद अब हम इसे एक स्पैचुला के साथ इस तरह से बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिए कि इस स्टेज के ऊपर हमें अपने बैटर को ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करना है, नहीं तो हमारा जो केक है ना ये डेंस बनेगा। तो इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध और मैंने यहाँ पर ये 1 चौथाई कप दूध लिया है। इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और इसका बैटर तैयार कर लेंगे। तो इसे मिक्स करने के बाद अब हमारा ये बैटर तैयार है और आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी, तो बिल्कुल ऐसी रिबन जैसी फ्लोई कंसिस्टेंसी रखनी है हमें। तो इस बैटर में अब हम एंड में डाल देंगे अपना ये Orange Zest जो हमने पहले तैयार करके रखा था और इसे भी बिल्कुल हल्के हाथों से अपने इस बैटर में मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद अब मैं इसमें ना Orange Food Colour ऐड कर रही हूँ, तो बिल्कुल थोड़ा सा ही फूड कलर डाल रही हूँ मैं इसमें। तो मैंने एक टूथपिक के साथ डाला है इसे। आप क्वांटिटी जो है कलर की वो अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो बस इसे भी हल्के हाथों से मिक्स करने के बाद अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसे डाल देंगे अपने इस तैयार किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को थोड़ा टैप करेंगे तो ये मोल्ड भी तैयार है और इधर ये कढ़ाई भी अब काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो अब हम केयरफुली अपने इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो आप एक बार 30 मिनट पे इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन के लिए आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस केक को रखे हुए मुझे पूरे 35 मिनट हुए हैं और आप देख रहे हैं कि केक काफ़ी अच्छे से फूल गया है। तो एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करेंगे, टूथपिक बिल्कुल क्लियर है, इसका मतलब है कि केक तैयार है। तो बस इस मोल्ड को अब हम निकाल लेंगे और इसे एक रैक के ऊपर रख देंगे ताकि ये जो केक है ये अच्छे से ठंडा हो जाए और किसी कपड़े से ढक कर रखेंगे ताकि इसकी ऊपर की जो सरफेस है ये ड्राई ना हो। तो थोड़ी देर के बाद अब हमारा ये केक बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो इसके लिए पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग करेंगे और फिर किसी भी बोर्ड या फिर प्लेट के ऊपर इसे उल्टा करके निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा ये केक। तो बस ये बटर पेपर भी निकाल देंगे। तो इसी के साथ तैयार है हमारा ये बहुत ही टेस्टी और एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी orange cake. आप देख रहे हैं कि कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी टेक्सचर है इसका।
तो बस इस केक को अब हम स्लाइसेस में कट करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है ये, इसमें orange का अच्छा सा एक फ्लेवर रहेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और टेक्सचर देख रहे हैं आप कि कितना जालीदार है, एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मॉइस्ट है ये। तो ज़रूर ट्राई करिएगा आप भी इस रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करें। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।